हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। तो आज का जो क्लास होने वाला है वह भारत के भूगोल क्लास के अंतर्गत दक्षिण भारत की नदियां से संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं उन सब पर हम विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, बस वीडियो को फुल वॉच करना है, जिससे भी, जिससे कि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। तो चलिए देर ना करते हुए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्या है दक्षिण भारत की नदियां? दक्षिण भारत की नदियों को दो भागों में बांटा गया है। दक्षिण भारत की नदियों को कितने भागों में बांटा गया है? तो दो भागों में बांटा गया है। पहला जो है वह नदियां जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं और दूसरा वह नदियां जो अरब सागर में गिरती हैं। ठीक है, दो टाइप की नदियां हैं जो एक बंगाल की खाड़ी में, दूसरी अरब सागर में गिरती हैं। ठीक है, दक्षिण भारत की, दक्षिण भारत की बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां। ठीक है, तो दक्षिण भारत की बंगाल की खाड़ी में जो गिरने वाली नदियां हैं वह है हुगली नदी। ठीक है, कौन सी नदी है? हुगली नदी। पश्चिम बंगाल में गंगा नदी से यह टूटती है। कलकत्ता इसी के तट पर बसा हुआ नगर है। ठीक है, क्या है यह? यह जो है पश्चिम बंगाल में गंगा नदी से टूटती है और इसके बारे में एक यह भी टॉपिक है कि मतलब यह जो है कलकत्ता इसी नगर के तट पर स्थित है। किस नदी के तट पर? हुगली नदी के तट पर। नेक्स्ट जो नदी है वह है दामोदर नदी। छोटा नागपुर पठार से निकलती है। कहाँ से निकलती है दामोदर नदी? तो यह छोटा नागपुर पठार से निकलती है, झारखंड के चंदवा जिले से निकलती है तथा पश्चिम बंगाल में प्रवेश करके हुगली नदी से मिल जाती है। किस नदी से मिलती है? मैंने पहले जो बताया था हुगली नदी से यह मिल जाती है। कौन सी नदी? दामोदर नदी। अंततः बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है, यह भी क्या होता है, बाद में बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है, सीधे बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है। क्या होता है, यह डायरेक्ट नहीं गिरती है, यह हुगली नदी से मिलती है और उसके साथ में यह जो है बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इस नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है। ठीक है, दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है। इसको भी आपको नोट डाउन कर लेना है। ठीक है, यह कई बार पूछा गया क्वेश्चन है कि बंगाल का शोक किसे कहा जाता है। ठीक है, तो इसे आपको याद रखना है। स्वर्ण रेखा नदी, ठीक है, कौन सी है? स्वर्ण रेखा नदी।
झारखंड की राजधानी रांची के पास से निकलती है। कहाँ से निकलती है? तो यह जो स्वर्ण रेखा नदी है यह झारखंड की राजधानी है। तो झारखंड की राजधानी कहाँ है? रांची है। वहाँ उसी के पास से स्वर्ण रेखा नदी निकलती है। ठीक है, तीन राज्यों से बहती है। कहाँ बहती है? यह तीन राज्यों में बहती है। पहला जो है वह आपका झारखंड है, दूसरा पश्चिम बंगाल, तीसरा उड़ीसा है। यानी इन तीनों राज्यों में बहती हैं। ठीक, उड़ीसा के तट से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। क्या होता है? यह जो है उड़ीसा के तट से बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कौन सी नदी? तो स्वर्ण रेखा नदी। ठीक है, नेक्स्ट जो है वह है वैतरणी नदी। ठीक है, उड़ीसा से निकलती है। कहाँ से निकलती है यह? उड़ीसा से निकलती है और उड़ीसा से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। उड़ीसा में क्योंझर पठार से निकलती है। अब उड़ीसा से कहाँ से निकलती है? तो यह जो है क्योंझर पठार से निकलती है। इसे भी आपको नोट डाउन कर लेना है। नेक्स्ट जो है वह है ब्राह्मणी नदी। ठीक, झारखंड से आने वाली शंख और दक्षिणी कोयल नदी जब मिलती हैं तब ब्राह्मणी नदी कहलाती हैं। क्या होता है? झारखंड से आने वाली शंख और दक्षिण से कोयल नदी जब मिल जाती हैं तो इन दोनों मिलने के बाद में यह ब्राह्मणी नदी कहलाती है। उड़ीसा में राउरकेला में यह मिलती है। क्या होता है? उड़ीसा में जाकर के राउरकेला में मिल जाती है। कौन सी नदी? ब्राह्मणी नदी। शंख नदी झारखंड में गुमला से निकलती है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि यह शंख और दक्षिणी कोयल नदी जो है मिलकर के ब्राह्मणी नदी बनती है। तो शंख नदी कहाँ से निकलती है? तो यह जो है झारखंड के गुमला से शंख नदी निकलती है। दक्षिण कोयल नदी तो यह जो है झारखंड में रांची के पास से निकलती है। ठीक है, इन दोनों का उद्गम स्थल मैंने बता ही दिया। शंख नदी झारखंड से झारखंड में गुमला से निकलती है तथा दक्षिण कोयल जो नदी है वह झारखंड में रांची के पास से निकलती है। आखिर में वैतरणी नदी के पास ही बंगाल की घाटी में गिर जाता है। आखिर में क्या होता है? तो वैतरणी नदी के पास ही बंगाल की घाटी में गिर जाती हैं नदियां। अगली जो है वह है महानदी। ठीक है, छत्तीसगढ़ के सिहावा जिले से निकलती हैं। तो यह कहाँ से निकलती है? छत्तीसगढ़ के सिहावा जिले से यह नदी जो है निकलती है। उड़ीसा में प्रवेश करती है, एक डेल्टा का निर्माण करती है और बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। कटक शहर के पास डेल्टा बनाती है। ठीक है, यह एक डेल्टा का निर्माण करती है। जो महानदी है क्या होता है? एक डेल्टा का निर्माण करती है। वह डेल्टा कहाँ बनाती है? तो वह कटक शहर के पास में डेल्टा बनाती है। इसे भी आपको नोट डाउन करना है। हीराकुंड बांध इसी नदी के ऊपर बना हुआ है। ये बहुत ही बार पूछा गया क्वेश्चन है कि हीराकुंड बांध जो है वह किस नदी के ऊपर बना हुआ है, तो वह जो है महानदी के ऊपर बना हुआ है। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा बांध जो है वह हीराकुंड बांध है। कौन सा बांध है? हीराकुंड बांध है। इसे भी आपको नोट डाउन कर लेना है। इसकी जो सहायक नदियां हैं, सहायक नदियों की बात करें तो शिवनाथ हैं, हंसदेव, मंड और जोंक जो है यह सब महानदी की सहायक नदियों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट जो नदी है वह है गोदावरी नदी। गोदावरी नदी के बारे में आइए देखते हैं। यह जो है महाराष्ट्र के नासिक जिले के त्र्यंबकेश्वर के निकट से निकलती है। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। अब पूछता है क्वेश्चन कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी की बात अगर करें तो सबसे लंबी नदी जो हो जाएगी वह जो हो जाएगी गोदावरी नदी। ठीक है, सबसे दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गोदावरी नदी है। महाराष्ट्र से तेलंगाना से छत्तीसगढ़ अंततः आंध्र प्रदेश में प्रवेश करती है। क्या होता है? यह महाराष्ट्र से तेलंगाना, तेलंगाना से छत्तीसगढ़ और लास्ट में जो है आंध्र प्रदेश में प्रवेश कर जाती है। राजमुद्री के पास यह क्या बनाती है? डेल्टा बनाती है। इसे दक्षिण की गंगा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। गोदावरी की सहायक नदियां कौन-कौन सी है ये देखते हैं। तो गोदावरी की सहायक नदियों की बात करें तो इसमें है पूर्णा, प्राणहिता जिन्हें प्रणहिता नदी भी कहते हैं, पैनगंगा, वर्धा, वेनगंगा, इंद्रावती और मंजीरा तथा पखरा आदि जो है यह गोदावरी की सहायक नदियों के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट जो है वह है कृष्णा नदी। ठीक है, इसके बारे में यह जो है महाराष्ट्र में महाबलेश्वर के निकट पश्चिम घाट से निक, निकलती है। कहाँ से निकलती है? तो यह महाराष्ट्र में महाबलेश्वर एक स्थान है, वहाँ के निकट पश्चिमी घाट से निकलती है। प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। क्या है? यह जो है प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है। महाराष्ट्र से कर्नाटक तथा कर्नाटक से तेलंगाना अंततः में यह आंध्र प्रदेश में प्रवेश करती है। ठीक है, आंध्र प्रदेश में विजयवाड़ा के पास यह डेल्टा बनाती है। आंध्र प्रदेश में कहाँ यह डेल्टा बनाती है? तो यह विजयवाड़ा के पास में डेल्टा बनाती है। कृष्णा नदी की जो है सहायक नदियों की बात करें तो इसकी जो सहायक नदियां हैं वह आपकी हो जाएंगी तुंगभद्रा, जो कि सबसे लंबी सहायक नदी है।
भीमा हो जाएगी, कोयना हो जाएगी, मूसा हो जाएगी, जो कि हैदराबाद, मतलब जो मूसा है हैदराबाद इसी के किनारे बसा हुआ है। किस नदी के किनारे हैदराबाद बसा हुआ है? तो वह जो है मूसा नदी के किनारे बसा हुआ, जो कि कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। घाट प्रभा, माल प्रभा, दूध गंगा और पंचगंगा जैसी नदियां भी कृष्णा नदी की सहायक नदियों के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट जो है वह है पेन्नार नदी। ठीक है, कौन सा? पेन्नार नदी कर्नाटक से आती हैं और आंध्र प्रदेश में बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं। कर्नाटक के कोलार जिले से निकलती हैं। क्या होता है, यह जो है कर्नाटक के कोलार जिले से निकलती हैं। पालर नदी, पालर नदी की बात करें तो यह जो है कर्नाटक से निकलती हैं। कर्नाटक से आंध्र प्रदेश में प्रवेश करके अंततः तमिलनाडु में प्रवेश कर जाती हैं। ठीक है, कौन सी नदी? पालर नदी। कावेरी नदी की बात करें, कावेरी नदी की बात करें तो कर्नाटक के कुर्ग जिले में ब्रह्मगिरी पुष्पगिरी पहाड़ियों से निकलती हैं। ये नदी कावेरी पट्टम के पास बंगाल की खाड़ी में मिल जाती हैं। कावेरी की सहायक नदियां, कावेरी की सहायक नदियां जो हैं वह हैं सिमसा, हेमवती, अमरावती, काबिनी, भवानी, लक्ष्मण तीर्थ, लोकपावनी आदि जो हैं ये कावेरी की सहायक नदियां हो जाएंगी। ठीक है, तमिलनाडु का तिरुचिरापल्ली शहर कावेरी नदी के किनारे बसा है। क्या है? जो तमिलनाडु का तिरुचिरापल्ली शहर है वह कावेरी नदी के किनारे बसा हुआ है। ठीक है, वैगई नदी, वैगई नदी की बात करें तो यह जो है तमिलनाडु से निकलती है और वहीं बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तमिलनाडु में मदुरै से निकलती है। तमिलनाडु के कहाँ से निकलती है? तो यह मदुरै से निकलती है। ताम्रपाणी नदी तमिलनाडु से निकलती है तो यह तमिलनाडु में ही मन्नार की खाड़ी में गिर जाती है। ठीक है, अब आइए देखते हैं दक्षिण भारत की अरब सागर में गिरने वाली नदियां। ठीक है, अभी तो आप लोग बंगाल की खाड़ी में गिरती थी नदियां, उसके बारे में हमने बताया। अब आइए देखते हैं दक्षिण भारत की अरब सा, सागर में गिरने वाली नदियां। तो दक्षिण भारत की नदियां कौन सी हैं? दक्षिण भारत की नदियों को दो भागों में बांटा गया है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया था। तो मैंने आपको नदियां जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं ऊपर बताया है। अब हम जो है बताने जा रहे हैं नदियां जो अरब सागर में गिरती हैं।
तो यह है दक्षिण भारत की अरब सागर में गिरने वाली नदियां। तो पहली है जो है लूनी नदी। लूनी नदी की बात करें तो यह जो है राजस्थान में अजमेर के निकट अरावली पर्वत श्रृंखला से निकलती है। कहाँ से निकलती है? तो अरावली पर्वत श्रृंखला में निकलती है। इसको लवण नदी भी कहा जाता है। किसको? लूनी नदी को लवण नदी भी कहा जाता है। सांभर झील से होकर गुजरती है। गुजरात के रण ऑफ कच्छ में विलुप्त हो जाती है। ठीक, कहाँ से? रण और कच्छ में विलुप्त हो जाती है। कौन सी नदी? लूनी नदी। साबरमती नदी राजस्थान के उदयपुर जिले के मेवाड़ की पहाड़ियों से निकलती हैं। गुजरात का अहमदाबाद व गांधीनगर शहर साबरमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। ठीक है, जो गांधीनगर और अहमदाबाद में एक शहर है गांधीनगर, वह जो है साबरमती नदी के किनारे बसे हुए हैं। आगे चलकर अरब सागर में खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। क्या होता है, यह जो है आगे चल करके साबरमती नदी जो है वह खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। फिर आइए देखते हैं माही नदी। माही नदी की बात करें तो यह जो है मध्य प्रदेश में विंध्याचल पर्वत श्रेणी से आती हैं। कहाँ से आती हैं? विंध्याचल पर्वत श्रेणी से आती हैं। तीन राज्यों में बहती हैं। कितने राज्यों में बहती हैं? तीन राज्यों में बहती हैं, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। ठीक है, भारत की ऐसी नदी जो कि कर्क रेखा को दो बार काटती है, क्या है? जो माही नदी है यह जो है कर्क रेखा को दो बार काटने वाली रेखा है। इसे भी आपको नोट डाउन कर लेना है। ठीक है, नर्मदा नदी। नर्मदा नदी की बात करें तो नर्मदा नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी जो अरब सागर में गिरती है। क्या है? यह जो है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है जो अरब सागर में गिरती है। प्रायद्वीपीय भारत में लंबाई के मामले में तीसरे स्थान पर आती है। किस स्थान पर आती है? तो यह तीसरे स्थान पर आती है। यह जो है मध्य प्रदेश में अमरकंटक चोटी से निकलती है। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? तो यह मध्य प्रदेश राज्य के अमरकंटक एक जगह है वहां से निकलती है। अमरकंटक से दो नदियां नर्मदा एवं सोन भी निकलती हैं। नर्मदा एवं सोन नदियां ऐसी नदियां हैं जो कि एक ही स्थान से निकलने वाली दो नदियां हैं। नर्मदा और सोन नदी कैसी नदी है? जो एक ही स्थान से निकलने वाली दो नदियां हैं जो विपरीत दिशा में बहती हैं। क्या होता है? अलग-अलग दिशाओं में बहती हैं। ठीक है, नर्मदा सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में बहती है, भ्रंश घाटी में होकर के बहती है। मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र से अंततः गुजरात में प्रवेश कर जाती है। भड़ौच के पास अरब सागर में गिर जाती है। क्या होता है यह? भड़ौच के पास में अरब सागर में गिर जाती है। मध्य प्रदेश का जबलपुर इसी नदी के किनारे बसा हुआ है। क्या है? किस नदी के किनारे जबलपुर बसा हुआ है? तो यह जो है आपका नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। धुआंधार जलप्रपात जो है वह नर्मदा नदी पर जबलपुर में बनता है। ताप्ती नदी, ताप्ती नदी की बात करें तो यह जो है मध्य प्रदेश में महादेव पहाड़ियों से निकलती है। मध्य प्रदेश राज्य के महादेव पहाड़ियों से निकलती हैं। बैतूल पठार का यह क्षेत्र है। मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र से अंततः गुजरात में प्रवेश करती हैं। सूरत शहर ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। आपसे क्वेश्चन करता है कि सूरत शहर जो है किस नदी के किनारे बसा हुआ है, तो वह जो है ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। मांडवी नदी, मांडवी नदी जो है कर्नाटक से आती है, गोवा में आकर अरब सागर में गिर जाती है। गोवा की राजधानी पणजी मांडवी नदी के तट पर बसा हुआ है। गोवा की राजधानी कौन सी है? तो पणजी है, और पणजी जो है मांडवी नदी के किनारे ही बसा हुआ है। फिर जो है वह है जुआरी नदी, यह जो है गोवा से निकलती है एवं गोवा में ही अरब सागर में मिल जाती है। शरावती नदी कर्नाटक से निकलती है और कर्नाटक में ही अरब सागर में गिर जाती है। कर्नाटक का जोग जलप्रपात इसी नदी की नदी के तट पर बना हुआ है। क्या है? जो जलप्रपात है, जोग जलप्रपात जो है वह कर्नाटक राज्य का है, जो कि शरावती नदी के तट पर बना हुआ है। महात्मा गांधी या गरसोप्पा जलप्रपात नाम से, से भी इसे जाना जाता है। यानी जो जोग जलप्रपात है उसे महात्मा गांधी या गरसोप्पा जलप्रपात के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो अगर आपको आ, मतलब आ, आपकी एग्जाम्स में इन किसी भी नाम से अगर पूछा जाता है, जोग के नाम से, महात्मा गांधी के नाम से, गरसोप्पा जलप्रपात, तो आपको जो है इसमें इसमें यही लगा देना है, शरावती नदी के तट पर बना है। ठीक है, गंगा वेली नदी, यह जो है कर्नाटक से निकल करके कर्नाटक में ही अरब सागर में मिल जाती है। पेरियार नदी, तो यह पेरियार नदी जो है, पेरियार नदी की बात करें तो पेरियार नदी केरल से निकलकर केरल में ही अरब सागर में गिर जाती है। भारत पूजा नदी तमिलनाडु से आकर केरल में अरब सागर में गिर जाती हैं।
तो आशा करते हैं यह वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए thank you, जय हिंद, जय भारत।